एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news two point zero में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षा विभाग से एक बड़ी अपडेट। आपको बता दें कि प्रचंड गर्मी एवं लू को देखते हुए चार से पाँच दिन और बढ़ेगा गर्मी की छुट्टी। जैसा कि आपको बता दें कि पंद्रह जून तक गर्मी की छुट्टी की गई थी राज्य के सभी विद्यालयों में, लेकिन अधिकतम तापमान में गिरावट नहीं होने की वजह से फिर से गर्मी की छुट्टी में विस्तार किया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने डॉक्टर ए सिद्धार्थ को दिया निर्देश। यह छुट्टी शिक्षकों को भी मिलेगी। तो पूरी जानकारी के लिए चैनल पर बने रहे। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। राज्य के सरकारी स्कूलों में फिर से होगी चार से पाँच दिनों की गर्मी की छुट्टी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने A C S doctor A Siddharth को दिया निर्देश और यह छुट्टी आपको शिक्षकों को भी मिलेगी। आपको बता दें कि बिहार में पड़ रही प्रचंड गर्मी एवं लू को देखते हुए शिक्षा विभाग सरकारी स्कूलों की छुट्टी बढ़ाने पर कर रही है विचार। इधर विभिन्न शिक्षण संस्थानों ने भी प्रचंड गर्मी को देखते हुए गर्मी की छुट्टी बढ़ाने की मांग की है। साथ ही गर्मी की छुट्टी बढ़ाने को लेकर कई विधान पार्षद ने भी मुख्यमंत्री से मुलाकात की है। मुख्यमंत्री ने इस संबंध में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ को निर्देश दिया है कि राज्य भर में अठारह जून से खुल रही सरकारी स्कूल, लेकिन गर्मी का प्रकोप कम नहीं हो रहा है। मिली जानकारी के अनुसार संभवतः शिक्षा विभाग गर्मी की छुट्टी में विस्तार करेगी। शिक्षा विभाग इस प्रचंड गर्मी में किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती है, क्योंकि मौसम विभाग का भी एक और फिर से अलर्ट जारी किया गया है। राज्य भर में फिर से चार से पाँच दिनों के लिए सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी होगी। बिहार में भीषण गर्मी का कहर बरसा रही है। पिछले चौबीस घंटे में पांच जिलों में लू लगने से तेरह लोगों की जान चली गई है। वहीं आपको बता दें कि सोमवार यानी आज बकरीद है और मंगलवार से फिर विद्यालय खुल जाएंगे। ऐसे में लोग अब शिक्षा विभाग के फैसले का इंतजार कर रहे हैं ताकि स्कूल बंद होने से बच्चों को गर्मी एवं लू से राहत मिल सके। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने पंद्रह जून तक विद्यालय बंद रखने का निर्देश दिया था। शिक्षा विभाग के आदेश जारी करते हुए बिहार के सभी विद्यालयों में पंद्रह जून तक बंद करने का निर्देश जारी किया गया था। शिक्षा विभाग के इस निर्णय से न सिर्फ बच्चों और उनके अभिभावकों बल्कि शिक्षकों में भी खुशी की लहर थी। वजह यह थी कि काफ़ी लंबे अरसे बाद बच्चों के साथ साथ शिक्षकों के लिए भी सभी विद्यालय बंद किए गए थे। प्राइवेट स्कूल पंद्रह से अठारह मई के बीच गर्मी के नाम पर बंद हुए थे और सभी ने अठारह मई से स्कूल खोलने का समय तय रखा था। लेकिन अब गर्मी का हालत ऐसा है कि लू लगने से रोज कई लोगों की जानें जा रही है। पिछले चौबीस घंटे में पाँच जिलों में लू लगने से लगभग तेरह लोगों की जान चली गई है। ऐसे में अठारह जून से फिर स्कूल खुल जाएंगे, यह सवाल अभिभावकों से पूछा जा रहा है। आपको बता दें कि अठारह जून से फिर स्कूल खुल जाएंगे या अभी बंद होंगे की तारीख बढ़ेगी। इस संबंध में पूछे जाने पर पटना के डी एम शीर्षक कपिल अशोक ने अमर उजाला को बताया है कि पिछली बार शिक्षा विभाग के द्वारा स्कूल बंद किए गए थे, इसलिए सोमवार तक शिक्षा विभाग के दिशा निर्देश को देख लेता हूं। अगर शिक्षा विभाग के द्वारा कोई निर्देश जारी नहीं किया जाता है तब गर्मी की हालात की समीक्षा की जाएगी और फिर से बच्चों के हीट वेव को देखते हुए आदेश पारित किए जाएंगे। तो लगातार आप सभी ने देखा कि कल बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल सिंह के भी द्वारा मांग किया गया है कि प्रचंड गर्मी को देखते हुए थोड़ा सा और गर्मी की छुट्टी बच्चों एवं शिक्षकों को दिया जाए ताकि शिक्षकों तथा बच्चों को इससे राहत मिल सके, क्योंकि लगातार आप देख रहे हैं कई जिले में लू लगने से कई लोगों की जानें जा चुकी है। तो इससे इसको देखते हुए हो सकता है गर्मी की छुट्टी में विस्तार। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह के शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।